Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Study Glows पर। और आज है 4 अगस्त। पहले मोटिवेशनल कोट के साथ में हम लोग शुरुआत करते हैं। विकल्प कई मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए। जब भी आप लोग अपनी मंजिल तक पहुंचना चाहते हैं, कई सारे ऑप्शंस आप लोगों के लिए मिलेंगे, लेकिन यदि आप लोगों ने उन ऑप्शंस की तरफ ध्यान दिया और अपने पाथ को चेंज किया तो याद रखना आप अपने टारगेट तक नहीं पहुंच पाएंगे। और अपने टारगेट तक पहुंचना है तो आपको केवल एक संकल्प अपने मंजिल तक पहुंचा सकता है। तो आपका जो डिटर्मिनेशन है, डिटर्मिनेशन पावर है, वो आपको अपनी मंजिल दिलाएगा। चलिए शुरू करते हैं। Ssc gd के लाइव बैचेज जो हैं वो शुरू हो चुके हैं। आपको notification Study Glows 2.0 official channel पर मिल जाता है। इसके साथ में ही आप लोग Study Glows की लर्निंग ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। जो भी लेक्चर है उसकी pdf आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दी जाती है विद आंसर्स। और जो भी क्वेश्चंस हम लोग करते हैं उसका क्विज अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो वहां जाकर आप लोग उस क्विज को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। और संडे को हम लोगों ने टॉप 50 जो क्वेश्चंस हैं उनका एक क्विज जो है वो टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो उसे भी आप लोगों को जरूर अटेम्प्ट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं 4 अगस्त के बहुत ही बेहतरीन Current affairs को। तो चलिए पहले क्वेश्चन के साथ में हम लोग शुरुआत करते हैं। भारत के नए लेखा महानियंत्रक मतलब CGA, controller general of accounts कौन बने हैं रिसेंटली? तो दीपक दास जो हैं वो रिसेंटली सीजीए नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, तो यहां पर इन वर्ड्स का हम लोगों को मतलब समझने की जरूरत है। देखिए, एक तो वर्ड होता है कंट्रोलर और एक वर्ड होता है कॉम्प्ट्रोलर। ठीक है, तो कॉम्प्ट्रोलर और कंट्रोलर के अंदर दोनों में डिफरेंस होता है और दोनों पोस्ट भी अलग-अलग हैं। एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है और एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। जैसे मान लीजिए कि आपके परिवार के अंदर आपके फादर हैं और आपके ब्रदर हैं और आप खुद हैं, ठीक है, तो आप क्या करते हैं कि जो भी कोई खर्चा करते हैं उसको, उसको कहां पे खर्च करना है, ठीक है, कितना खर्च किया है, कहां पे खर्च करना है, ये सब बात जो है वो आपके ब्रदर इस चीज की देखरेख कर रहे हैं। लेकिन वहीं पे आपके फादर जो हैं वो इस चीज की देखरेख कर रहे हैं कि आपने जो खर्च किया है वो सही जगह खर्च किया है या नहीं किया, या फिर कितना खर्च जो है वो किस प्रोडक्ट पे खर्च किया गया है। तो दोनों की भूमिका जो है वो अलग-अलग है। एक ने तो ये बताया है कि कितना खर्च किया जाना चाहिए और उतना खर्च हुआ है कि नहीं हुआ, ये दूसरा बताता है। तो यहां पर एक का तो काम हो गया कि उसको कंट्रोल करना और दूसरा का काम हो गया उसको ऑडिट करना। तो ऐसे ही सीजीए और सीएजी दोनों का वर्क जो है वो डिवाइड रहता है। तो रिसेंटली दीपक दास जो हैं वो सीजीए अपॉइंट किए गए हैं। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि अभी सीएजी कौन है। यहां पे आप लोग देख सकते हैं कंट्रोलर जनरल और अकाउंट्स की साइट पे जब आप लोग जाएंगे तो श्री दीपक दास जो हैं वो यहां पर अपॉइंट किए गए हैं। 1986 बैच के ये आईसीएएस ऑफिसर हैं, ठीक है। तो आईएएस जो बनते हैं, UPSC जो एग्जाम क्लियर करते हैं, उसमें ही जब प्रेफरेंस को फिल किया जाता है तो वहां पर इनकी जो रैंक है वो है आईसीएएस की। चलिए इनके बारे में हम लोग और देख लेते हैं। Deepak Das has assumed charge as controller general of account. कब? 1 अगस्त 2021 को ये अपने पद पर अपॉइंट किए गए हैं। इससे पहले ये प्रिंसिपल चीफ कंट्रोलर अकाउंट्स थे, कहां पर? सीबीडीटी के अंदर। और ये 1986 बैच के आईसीएएस, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूं। लेकिन यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफिसर हैं, मतलब 25वीं रैंक इनकी है, 25वें ऑफिसर हैं। इससे पहले 24 ऑफिसर इनसे पहले इस पोस्ट पर अपॉइंट हो चुके हैं, ठीक है। इनसे पहले सोमा रॉय बर्मन जो हैं वो एक महिला है और वो इस पोस्ट पर पहले रह चुकी हैं और उनको अपॉइंट किया गया था 1 दिसंबर 2019 को, ठीक है। वो कौन सी थी? वो थी चौबीसवीं, ट्वेंटी फोर्थ थी कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स और ये सातवीं महिला थी जो कि इस पोस्ट को सर्व कर चुकी हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग रैंकिंग देख लेते हैं। सबसे पहले सीजीए जो बने थे वो श्री सी एस स्वामीनाथन बने थे 1976 के अंदर, क्योंकि ये जो पोस्ट है उसकी शुरुआत 1976, मतलब जब फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 1976 में, उसके बाद से ही इस पद की शुरुआत की गई थी। और यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि थर्ड पोजीशन पर आप लोग देखिए, ये है श्रीमती गिरिजा एस वन। तो ये जो है 1985 के अंदर पहली महिला इस पद पर तैनात हुई थी और उससे पहले 7 महिलाएं जो हैं वो इस पर तैनात हो चुकी हैं और रिसेंटली दीपक दास जो हैं वो इस पर, इस पॉइंट, पोस्ट पर अपॉइंट किए गए हैं। चलिए यहां पर हम लोग देख लेते हैं कि ये सीजीए होता क्या है। देखिए जितने भी अकाउंट्स हैं उनकी देखभाल करने का, गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी अकाउंट्स हैं उनकी देखरेख करने का काम है सीजीए का। और हम लोग कह सकते हैं कि आर्टिकल 150 में डायरेक्टली तो नहीं कहा है, लेकिन इनडायरेक्टली वहां पर जिक्र किया गया है इस पोस्ट के बारे में, ठीक है। और ये क्या करते हैं कि जो भी रिकॉर्ड्स होते हैं उनको मंथली ये मेंटेन करते हैं, ठीक है। इसके साथ में ही preparation of trends in revenue collection, सरकार का जो भी रेवेन्यू है, राजस्व है, उसका कलेक्शन जितना भी हुआ है उसकी देखरेख करते हैं। इसके साथ में जितना एक्सपेंडिचर हुआ है उसकी देखरेख की जाती है और ये एनुअल रिकॉर्ड जो है वो भी मेंटेन करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो यहाँ पे हम लोगों को सीएजी और सीजीए के बीच में डिफरेंस समझने की जरूरत है। सबसे पहले हम लोग सीएजी के बारे में देख लेते हैं। It is an independent body. तो ये एक क्या है, इंडिपेंडेंट बॉडी है, कॉम्प्ट्रोलर, ऑडिटर और जनरल। और यहां पर सीजीए की बात करें तो ये एक डिपार्टमेंट के अंडर में आती है जिसे कहा जाता है expenditure in the finance ministry. इसके अंडर में सीजीए को रखा जाता है। इसके साथ में ही सीजीए जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है, संविधान में इसका जिक्र है।
और यहाँ पर सीजीए का कोई भी डायरेक्टली जो है वो जिक्र नहीं किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, फिर भी बाकायदा ये कहा गया है कि आर्टिकल 150 के थ्रू जो है वो इनको अपॉइंट किया जाता है इस व्यक्ति को, मतलब अकाउंट्स की देखरेख करने के लिए, ठीक है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि 1976 में सबसे पहली बार इस पोस्ट पर, अ, जो ऑफिसर थे वो तैनात किए गए थे। यहां पर हम लोग थोड़ा सा और इसको एलेबोरेट कर लेते हैं कि दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो कैग वह है जो केंद्र सरकार के खर्च संबंधी अंकेक्षण करता है, मतलब ऑडिटिंग करता है कि जो खर्च किया गया है वो सही जगह टारगेटेड पॉइंट पर खर्च किया गया है या नहीं किया गया है, उसमें कोई इलीगल या फिर कोई दूसरी एक्टिविटी तो शामिल नहीं है। कैग वह है जो राज्य सरकार के लेखा का रखरखाव, अकाउंटिंग और केंद्र सरकार के खर्चों का ऑडिट करता है। वहीं पे हम लोग यदि सीजीए की बात करें तो ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है और 1976 में बाद में इसको बनाया गया, ठीक है। और वहां पर पद लिखा गया महालेखा नियंत्रक, मतलब कंट्रोलर, यहां पे वर्ड जुड़ जाएगा कंट्रोलर और यहां पे कॉम्प्ट्रोलर रहेगा, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। कार्य केंद्र सरकार के लेखा विभागीकरण से संबंधित मामलों का संचालन करना है। केंद्र सरकार की नई लेखा प्रणाली का मुख्य तकनीकी प्राधिकारी जो है वो सीजीए होता है। I hope आप लोगों को दोनों में डिफरेंस जो है वो क्लियर हो चुका होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। दुनिया का पहला वाणिज्यिक मतलब कॉमर्शियल सैटेलाइट जो है वो रिसेंटली लॉन्च किया गया है और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है यूटेलसैट क्वांटम। ए जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। यहां पर सबसे पहले आप लोग समझिए कि कॉमर्शियल सैटेलाइट, मान लीजिए कि कॉमर्शियल व्हीकल है, इसको आप लोग ऐसे समझिए कि सड़क पर जो दौड़ते हैं कॉमर्शियल व्हीकल, उनको आप लोग कैसे लेते हैं? कॉमर्शियल व्हीकल को आप लोग हायर कर सकते हैं एज ए रेंट, ठीक है। तो जब आपने रेंट पे किया है तो उसका कोई उपयोग आप कर सकते हैं। वैसे ही कमर्शियल सैटेलाइट वो है, यदि कोई देश जो है कंट्री इसकी सुविधाएं लेना चाहता है तो वो इसके लिए पे करेगा। तो यहां पर, अ, यूटेलसैट ये जो क्वांटम सैटेलाइट है ये एक कॉमर्शियल सैटेलाइट है। इसके साथ में ही यूरोपियन स्पेस एजेंसी मतलब ESA जो है इसके द्वारा ये छोड़ा गया है। इसका काम क्या होगा? ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, ये जो है वो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट की तरह काम करेगा और अर्थ के लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर इसे क्या किया गया है, इसे छोड़ा गया है, ठीक है। चलिए जान लेते हैं हम लोग इसके बारे में। तो रिसेंटली जो है 30 जुलाई को वो इसे छोड़ा गया है, फ्रेंच गुयाना से इसको छोड़ा गया है और ये विश्व की पहली कॉमर्शियल सैटेलाइट है जिसे रीप्रोग्राम किया जा सकता है। ये काफी इंपॉर्टेंट बात है कि इसे रीप्रोग्राम किया जा सकता है। रीप्रोग्राम का मीन्स है कि जब इसको लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर तैनात कर दिया गया है तो जो पहले से ही प्रोग्राम सेट था उसमें कोई चेंजेस यदि करना है तो उसको रीप्रोग्राम किया जा सकता है और इसको एरियन 5 रॉकेट से छोड़ा गया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर दो ऑपरेटर इसमें शामिल हैं, एक तो कौन सी कंपनी है, यूटेलसैट है, और वहीं पर दूसरी कौन सी है, एयरबस है। तो दोनों का कंबाइंड प्रोजेक्ट है। ठीक है, जरूर याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, अब देखिए कि इस, ये जो सैटेलाइट है ये क्या-क्या काम में आ सकता है। तो ये जो सैटेलाइट है वो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। इसके साथ में ही ये मिलिट्री पर्पस में काम में आ सकता है। इसके साथ में कोई कंट्री मान लीजिए कि वो कोई भी कम्युनिकेशन एज ए जीपीएस या जो भी इसका यूज हो सकता है उस टेक्निक से इसको यूज कर सकती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, डिजिटल पेमेंट गेटवे जो है ई रूपी, ये रिसेंटली किसने लॉन्च किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है ई रूपी। ठीक है, ई का मीन्स होता है इलेक्ट्रॉनिक, जैसे ईमेल होता है वैसे ही ई रूपी है, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली ये वर्क करेगा। अब देखिए वर्क कैसे करेगा। आप लोग को पता है कि जो भी मान लीजिए कोई राशन किसी टारगेटेड व्यक्ति तक पहुंचना है, सरकार के द्वारा किसी टारगेटेड व्यक्ति तक राशन की जो सब्सिडी है वो पहुंचनी है, लेकिन बीच में जो मीडिएटर होता है वो कहीं ना कहीं इस पैसे को वो मिसयूज इसका करता है। तो डायरेक्टली उसके अकाउंट में पहुंचाने के लिए जो पेमेंट गेटवे यूज किया जाएगा वो क्या है, ई रूपी है। जैसे सरकार की सब्सिडी है सिलेंडर पर, राशन पर, तो ये सारी जितनी भी सब्सिडीज हैं, यहां तक कि योजनाओं का जो लाभ है वो भी इसी पेमेंट गेटवे से उनके अकाउंट में पहुंचाया जाएगा। तो ई रूपी को लॉन्च किया गया है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 2 अगस्त को इसको लॉन्च किया गया है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि कई सारे लूप होल्स रहते हैं सिस्टम के अंदर, कई सारी खामियां रहती हैं, उन्हीं खामियों को खत्म करने के ई रूपी जो है इसको शुरू किया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि ये एक क्या है, कैशलेस डिजिटल पेमेंट है। कैशलेस है मतलब डिजिटल पेमेंट करना है तो ऑब्वियस सी बात है कि कैशलेस होगा, लेकिन यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिए कि जब डिजिटल पेमेंट होता है तो उसको सिक्योर करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसलिए National Payment Corporation of India जो है एनपीसीआई, वो इस चीज की देखरेख करेगा और ये अपने आप के अंदर रिवोल्यूशनरी एक इनिशिएटिव है। ठीक है, ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है कि लीक प्रूफ डिलीवरी जो है वो ये काम करेगा। अच्छा, मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूं। आप लोगों ने देखा होगा रुपे कार्ड। तो रुपे कार्ड इसका मीन्स क्या है, जो आपका डेबिट कार्ड रहता है वहां पर लिखा रहता है यू रुपे। रुपे के साथ साथ आप लोगों ने देखा होगा कि उस पर मास्टर कार्ड भी लिखा रहता है, उस पर वीजा कार्ड, वीजा भी जो है वो लिखा रहता है। इसका मीन्स क्या है, देखिए एक तो होता है Bank, ठीक है, ये मान लीजिए Bank है और यहां पर है आप, ठीक है, तो आपने जैसे मान लीजिए कि कोई Bank से राशि निकाली है, अब उस पेमेंट को सिक्योर करने के लिए मास्टर कंपनी जो है वो इस पेमेंट को सिक्योर करती है कि कहीं ना कहीं वो लीक ना हो जाए। तो मास्टर और वीजा जो है वो ऑब्वियस ही मतलब जैसे अमेरिकन एक्सप्रेस हैं, ये काफी फेमस कंपनीज हैं जो कि इस लेन देन को, डिजिटल लेन देन को क्या बनाती हैं, सिक्योर बनाती हैं। वैसे ही रुपे जो है ये भी इस डिजिटल पेमेंट को क्या बनाता है, एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। लेकिन वहां पर दूसरा इसका पहलू देखें तो मास्टर कार्ड जैसे वीजा है, अमेरिकन एक्सप्रेस है, ये फॉरेन की कंपनीज हैं जो कि चार्ज करती है और हमारे इंडिया से पैसा बाहर पहुंच जाता है। लेकिन यदि रुपए कार्ड से कोई लेन देन हो रहा है तो इसका जो पैसा है, चार्जेस जो है वो इंडिया के अंदर ही रहते हैं, इसलिए रुपए कार्ड जो है इसको ज्यादा प्रमोट किया जाता है। ठीक है, चलिए यहां आप लोग देख सकते हैं कि ये जो है वो एक ई वाउचर है, इलेक्ट्रॉनिक वाउचर है, जिसकी मदद से सरकार के जितने भी बेनिफिट्स हैं उसको पर्टिकुलर एक टारगेटेड व्यक्ति तक पहुंचाया जाता है। जैसे हम लोग बात करें कुकिंग गैस सब्सिडी की बात करें, राशन मनी की बात करें, क्योंकि एक बहुत ही बेहतरीन सरकार की योजना जो है one nation one ration card योजना, वो कई राज्यों के अंदर लागू हो चुकी है। तो ऐसी योजनाओं के लिए अब ऐसा पेमेंट गेटवे होना बहुत ज्यादा जरूरी था। इसके साथ में ही सोशल सिक्योरिटी जो स्कीम्स हैं उनका बेनिफिट्स लोगों तक पहुंच सके, इसीलिए क्या किया जाएगा, इस पेमेंट गेटवे का इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि इसकी मदद से 1.78 लाख करोड़ जो हैं वो इसके अंदर बेनिफिट यानी कि वो कम किया जाएगा। कम करने का मतलब है कि जो लीकेज हो रहा था उस लीकेज से बचाया जाएगा जो फेक बेनिफिशियरीज थे। चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रतिष्ठित विल आइजनर कॉमिक इंडस्ट्रीज पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो रिसेंटली आनंद राधाकृष्णन जो है इनको सम्मानित किया गया है। देखिए कॉमिक्स जो होता है, कॉमिक्स हम लोग कहें कि बच्चों को बहुत पसंद होता है और ये जो है वो विचार और अभिव्यक्ति यानी कि स्पीच एंड एक्सप्रेशन का एक तरीका है। तो यदि कॉमिक के क्षेत्र में ऑस्कर अवार्ड की बात की जाएगी तो वहां पर बात की जाती है विल आइजनर कॉमिक इंडस्ट्री पुरस्कार की बात की जाती है और वो रिसेंटली आनंद राधाकृष्णन को ये पुरस्कार दिया गया है। लेकिन इन्होंने ये जो पुरस्कार है ये किसी दूसरे व्यक्ति के साथ में भी कंट्रीब्यूट किया है। तो यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि इसे ऑस्कर के इक्विवेलेंट माना जाता है इन वर्ल्ड ऑफ कॉमिक्स। ठीक है, चलिए यहां हम लोग देख सकते हैं कि इसे बेस्ट पेंटर मल्टीमीडिया आर्टिस्ट यानी कि इंटीरियर आर्ट के लिए ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है और इन्होंने अपना जो अवार्ड है वो शेयर किया है जॉन पियर्सन के साथ में, इन्होंने अपना अवार्ड को शेयर किया है जो कि यूके से संबंध रखते हैं। यहाँ पे हम लोग अवार्ड की यदि बात करें तो इसे एस्टेब्लिश किया गया था 1988 के अंदर और अमेरिकन जो कॉमिक्स एडिटर हैं डेव ऑलब्रिज के द्वारा इसे एस्टेब्लिश किया गया था। ठीक है, 1987 तक एक पुरस्कार चला हुआ आ रहा था जिसका नाम था किरबे अवार्ड फॉर कॉमिक्स और उसके स्थान पर ये जो नया अवार्ड है इसको एस्टेब्लिश किया गया था और हर साल जो है वो सैन डियागो के अंदर ये पुरस्कार दिया जाता है। चलिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय मतलब मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के नए सेक्रेटरी जो हैं वो कौन बनाए गए हैं? तो आशुतोष शर्मा जो हैं वो रिसेंटली नए सेक्रेटरी बनाए गए हैं।
देखिए, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का काम है कि अर्थ साइंसेज से, मतलब पृथ्वी से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारियां हैं वो इसी मंत्रालय के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि 29 जनवरी 2006 को इसे एस्टेब्लिश किया गया था और इसके अंदर कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स को मर्ज किया गया था वो नाम हमारे सामने है। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, फिर दूसरा है the national centre for medium range weather forecasting, तीसरा है the Indian Institute of Tropical Meteorology जो कि पुणे के अंदर स्थित है, और चौथा है इसमें अर्थ रिस्क इवेल्युएशन सेंटर, ठीक है, और पांचवा इसमें देखिए मिनिस्ट्री ऑफ ओशियन डेवलपमेंट। तो पांच जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनका मर्ज करके मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस को एस्टेब्लिश किया गया था 29 जनवरी 2006 को, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के लिए रह सकता है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गोरक्षा के लिए एक विशेष टास्क फोर्स जो है इसको निर्मित किया है? तो रिसेंटली जो है वो हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा किया गया है। लेकिन गोरक्षा के लिए ही क्यों? देखिए, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक पार्ट है DPSP, directive principle of state policy, जिसका जिक्र आर्टिकल 36 टू 51 तक किया जाता है। देखिए, आप लोगों को इस, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में बताता हूं, यदि जब भी इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की बात की जाती है तो वहां पर आर्टिकल जो 51 है इसका जिक्र किया जाता है। तो हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है उसका जिक्र आर्टिकल 51 के अंदर किया गया है। यदि हम लोग बात करें कि जितने भी जीव हैं, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स हैं, इनकी रक्षा की जाती है, तो उसके लिए आर्टिकल 48 ए जो है इसके तहत ये सारे प्रावधान किए गए हैं और उसी के तहत गोरक्षा जैसे कदम जो है वो उठाए जाते हैं। तो रिसेंटली हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा ये कदम उठाया गया है और यहाँ के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि आर्टिकल 48 ए जो है इसको ऐड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976। देखिए, ये जो फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इसको इंदिरा संशोधन भी कहा जाता है, इंदिरा अमेंडमेंट भी कहा जाता है। कई बार एग्जाम के अंदर लिखने में और स्टेटमेंट के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग को जरूर से याद रखना है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को कहा जाता है और यहीं पर ही एनवायरमेंट और वाइल्ड लाइफ जितने भी एनिमल्स हैं उनको सेव करने की, प्रोटेक्ट करने की यहां पर बात कही गई है। और इसको इंप्लीमेंट किसके तहत किया गया था? MC Mehta versus Union of India 2002 के तहत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने ये हियर किया था कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन मतलब पीआईएल जो है इसके तहत जो दिल्ली के अंदर एयर पोल्यूशन होता है इससे निपटने के लिए भी जो उपाय किए जाएंगे वो भी किसके तहत आएंगे? आर्टिकल 48 ए के तहत आएंगे, क्योंकि यहां पे लिखा हुआ है कि एनवायरमेंट जो है, पर्यावरण, उसको शुद्ध रखना है और जब पर्यावरण को शुद्ध रखा जाएगा, ठीक है, क्लीन रखा जाएगा, तो हम लोग कहेंगे कि उसके जीवन जीने का अधिकार, मतलब आर्टिकल नंबर 21 जो है उसका भी अबॉलिशन नहीं होगा। ठीक है, तो मतलब शुद्ध पर्यावरण का अधिकार जो है वो भी आर्टिकल 21 का ही पार्ट है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर हरियाणा गौ सेवा आयोग जो है उसके चेयरपर्सन है श्रवण कुमार गर्ग और उन्हीं के द्वारा ये प्रपोजल रखा गया था जिसको हरियाणा गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया और उसके बाद में ये जो है ये कानून वहां पर अब इंप्लीमेंट किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि भारत के अंदर पहली बार यानी कि first time in the history of Haryana and the country ये जो है गोमय दिवाली, ठीक है, तो जितने भी गौशाला के वर्कर्स हैं वो इस बार जो है वो इस दिवाली को क्या करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के कारण मरने वाले पत्रकार के परिवार को 10 लाख रुपए की मदद करने की घोषणा की है। तो रिसेंटली जो है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट मतलब योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और इन्हीं के द्वारा यह अनाउंस किया गया है कि 10 लाख रुपए की मदद की जाएगी, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि उत्तर प्रदेश के अंदर जब पेंडेमिक की कंडीशन थी 2020 के अंदर तो 36 जो पत्रकार थे उनकी यहाँ पर मृत्यु हुई थी और अब जो है उनके परिवार वालों को 10 लाख रुपए की आर्थिक सहायता जो है वो दी जाएगी। उत्तर प्रदेश की यदि हम लोग बात करें तो 2022 के अंदर जो इंटरनेशनल बर्ड एग्जीबिशन है, अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव जो है वो 2022 के अंदर आयोजित किया जाएगा। कहां पर? यूपी के अंदर, और इसके साथ में ही यूपी में दुधवा नेशनल पार्क भी स्थित है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ, उन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया है कि जो जर्नलिस्ट की फैमिलीज हैं उनको ये जो है ये 10 लाख रुपए की आर्थिक मदद ये दी जाएगी एक फैमिली को, और ऐसे 50 जर्नलिस्ट जो हैं उनको यहाँ पर चुना गया है। तो 36 जो जर्नलिस्ट थे वो 2021 के अंदर, सॉरी 2020 से आप लोग करेक्ट करना 2021, तो 2021 के अंदर 36 जो जर्नलिस्ट हैं उनका देहांत हुआ था और यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि 50 जो जर्नलिस्ट हैं वो टोटल यहाँ पर हो चुके हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए कि आप लोग हिंदी जर्नलिज्म डे जो है वो इस शनिवार को मनाया गया था और उसी दिन इस चीज को भी अनाउंस किया गया था। चलिए, कोरोना वायरस महामारी के चलते अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को कब तक के लिए निलंबित कर दिया गया है? तो 31 अगस्त तक निलंबित कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि एक देश से दूसरे देश के अंदर कोविड के जो पेशेंट्स हैं उनकी आवाजाही रोकी जा सके और इसके लिए दो देशों के बीच में कई बार समझौता किया जाता है जिसको कहा जाता है एयर बबल। जैसे मान लीजिए कि भारत ने श्रीलंका के साथ में एयर बबल समझौता किया है तो दोनों कंट्रीज के बीच में एक बबल जो है वो क्रिएट कर दिया जाता है और दोनों देशों के जो यात्री हैं, टूरिस्ट जो हैं, वो एक देश से दूसरे देश के अंदर क्या कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं। लेकिन 31 अगस्त तक अंतर्राष्ट्रीय उड़ान जो है उनको क्या कर दिया गया है, निलंबित कर दिया गया है। तो ये जो डिसीजन है वो directorate general of civil aviation के द्वारा लिया गया है, जहां पर इंटरनेशनल फ्लाइट जो है वो 31 अगस्त 2021 तक क्या कर दी गई हैं, सस्पेंड कर दी गई हैं। ठीक है, यहाँ पर जिक्र आप लोग देख सकते हैं कि एयर बबल जो है, एयर बबल उसका यूज किया जाता है। एयर बबल का मीन्स है कि दो कंट्रीज के बीच में सेलेक्टेड जो सिटीजन्स हैं उनको एक देश से दूसरे देश में जाने की अनुमति होती है। और यहां तक कि वंदे भारत जो अभियान है जो कि मई 2020 के अंदर शुरू किया गया था, आपको पता होगा कि जितने भी नागरिक भारत के दूसरे देशों में फंसे हुए थे उनको भारत लाने के लिए वंदे भारत जो अभियान था वो मई 2020 के अंदर शुरू किया गया था। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल डॉक्यूमेंट जो है उसको देख सकते हैं। ये सर्कुलर रिलीज किया गया था जिसमें यहाँ पर डेट लिखी हुई है 31 अगस्त 2021। श्री नितिन गडकरी ने हाल ही में किस राज्य में कुथिरन सुरंग के एक छोर को खोलने का निर्देश दिया है? तो ये कुथिरन सुरंग जो है वो कहां पर स्थित है? तो ये स्थित है कहां पर? केरल के अंदर। देखिए ये जो सुरंग है, टनल जो है वो 1.6 किलोमीटर की ये लंबी है। ठीक है, इससे तीन स्टेट जो है वो कनेक्ट हो रहे हैं। एक तो हो रहा है कर्नाटका, उसके साथ में हो रहा है केरला और फिर हो रहा है तमिलनाडु। तो तीन स्टेट जो हैं वो आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। यहां पर हम लोग मैप में इस चीज को समझेंगे। देखिए ये जो डिस्टेंस है, ये जो सड़क की डिस्टेंस है, इसको कम करते हुए ये जो टनल है वो सीधी यहां पर निर्मित की गई है। ये टनल निर्मित की गई है जिसको आप लोग अंदर से कुछ ऐसा देख सकते हैं। तो काफी मेहनत इसमें लगी है, पहाड़ों को काट कर और फिर ये बनाई गई है। तो 1.6 किलोमीटर लॉन्ग है ये कुथिरन टनल जो कि केरला के अंदर स्थित है और 1 अगस्त को इसको क्या कर दिया गया है, इसको शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि first road tunnel in the state, तो केरल के अंदर ये पहली रोड टनल जो है वो निर्मित की गई है, जो कि केरल, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं केरल, केरल को कनेक्ट करेगी तमिलनाडु के साथ में और केरल को कनेक्ट करेगी किसके साथ में, कर्नाटका के साथ में। चलिए यहाँ पे आप लोग देखिए कि एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है जिसका नाम है पिची वजानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और वहां से ये गुजर रही है, इसलिए हमारे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो यहां पर स्थित है, या फिर इसको डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि पिची वजानी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो किस राज्य के अंदर स्थित है। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखिए कि connectivity to import port and towns, तो ये जो है वो इंपोर्टेंट पोर्ट्स और टाउन्स को क्या करेगी, कनेक्ट करेगी। किस राज्य के पहले ऑर्किड संरक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो रिसेंटली जो है वो उत्तराखंड के अंदर ऑर्किड, ऑर्किड का फूल आप लोग देख सकते हैं, तो ऑर्किड संरक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है। उत्तराखंड में इससे पहले जो है वो और भी कई केंद्र स्थापित किए गए हैं, जैसे हम लोग देखें कि लाइकेन पार्क, इसका उद्घाटन जो है वो भी किया गया था। जैसे भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क।
तो पॉलिनेटर पार्क जो है इसका उद्घाटन भी कहां किया गया है? उत्तराखंड के अंदर किया गया है। उत्तराखंड के अंदर एक दिन की सीएम बनी थी सृष्टि गोस्वामी। ये दो से तीन एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है, तो आप लोग इसको जरूर याद करना। सृष्टि गोस्वामी का नाम आप लोग जरूर याद करना। पुष्कर धामी जो हैं वो वर्तमान में इनके सीएम बने हैं। चार महीने के अंदर तीन चीफ मिनिस्टर जो हैं वो उत्तराखंड के चेंज हो चुके हैं। इसका निर्माण जो है उत्तराखंड का वो 9 नवंबर सन 2000 को किया गया था यूपी से अलग करके। चलिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि Uttarakhand first orchid conversion conservation centre जो है वो स्थापित किया गया है 30 जुलाई 2021 को चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ठीक है, 7 फरवरी 2021 की यदि हम लोग बात करें तो चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही नंदा देवी ग्लेशियर के फटने की घटना हुई थी, जिसमें कई लोगों की जानें गई थी। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो सेंटर है वो सिक्स एकड़ के अंदर फैला हुआ है। 1.25 किलोमीटर लॉन्ग ऑर्चिड ट्रेल जो है वो भी इसमें निर्मित की गई है। मतलब लगभग सवा किलोमीटर के आसपास एक लंबी ऑर्चिड की ट्रेल जो है उसको निर्मित किया गया है। यहाँ पे आप लोग और भी देखिए कि ऋषिकेश, आप लोग को पता होगा कि ऋषिकेश जो है वो योगा सेंटर के रूप में काफी प्रसिद्ध है, तो वो भी कहां पर स्थित है? उत्तराखंड के अंदर स्थित है। 1936 के अंदर स्थापित जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है भारत का पहला नेशनल पार्क है, वो भी उत्तराखंड के अंदर स्थित है। यहाँ की जो गवर्नर है वो है बेबी रानी मौर्य और पुष्कर सिंह धामी जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा में नारियल विकास बोर्ड विधेयक 2021 को पारित होने के बाद बोर्ड के सदस्य चार से बढ़कर कितने कर दिए गए हैं? तो छह यहाँ पे सदस्य कर दिए गए हैं। नारियल विकास बोर्ड ये जो संशोधन यानी कि अमेंडमेंट जो बिल है वो राज्यसभा से पारित हो चुका है, सदस्यों की संख्या छह कर दी गई है। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इंक्रीज फ्रॉम फोर टू सिक्स, और इसमें जो है वो गुजरात और Andhra Pradesh will be able to nominate their representative to the board. तो यहाँ पर गुजरात और आंध्र प्रदेश को भी अधिकार दिया गया है कि वो भी अपना रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे भेज सकते हैं। बेसिकली जो रिप्रेजेंटेटिव भेजने का जो अधिकार है वो उन स्टेट्स के पास में रहता है जहां पर नारियल जो है उनका प्रोडक्शन होता है। हाल ही में मल्टीपल वर्ल्ड मास्टर चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल किस 105 वर्षीय एथलीट का निधन हो गया है? तो मान कौर, इनका संबंध पंजाब से है और बेसिकली इनकी जो एज है वो 105, मतलब भारत की सबसे बुजुर्ग जो एथलीट हैं वो मान कौर है। इनके साथ में इनके जो हस्बैंड हैं वो भी एथलीट के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि कैंसर के कारण इनकी मृत्यु हुई है। इनको कैंसर था और रिसेंटली हार्ट अटैक जो था वो भी इनको हो गया था और इसके कारण इनकी मृत्यु हुई है। कई चैंपियनशिप में इन्होंने गोल्ड मेडल्स जीते हैं, ठीक है, बहुत सारे इन्होंने गोल्ड मेडल जीत सक, जीते हैं।
1916 का इनका बर्थ है और इनको कहा जाता है मिरेकल मदर ऑफ चंडीगढ़। इसी, इसी टैगलाइन के साथ में क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा कि भारत की मिरेकल मदर ऑफ चंडीगढ़ जो है वो किसे कहा जाता है, तो आप लोग याद रखना मान कौर जो है वो कहलाती हैं। इनको पहला मेडल जो है, फर्स्ट मेडल, वो 2007 में चंडीगढ़ में इन्होंने जीता था, जब इनकी एज जो थी वो 93। मैंने आप लोग को अभी बताया था कि भारत की सबसे उम्र दराज जो एथलीट हैं वो हैं मान कौर, आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए, हाल ही में किस देश ने 3 से 17 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोविड नाइनटीन वैक्सीन टीके को लॉन्च किया है? तो यूएई के द्वारा ये टीका जो है वो लॉन्च किया गया है। यहाँ पर आप लोग एज ग्रुप देखिए, 3 से 7 वर्ष, 3 से 7 वर्ष के बच्चों को टीका लगाया जाएगा और वो टीका कौन सा रहेगा, वो रहेगा सीनोफार्म। तो सीनोफार्म जो है ये वैक्सीन किसकी है, ये है चाइना की, क्योंकि रिसेंटली सीनोफार्म वैक्सीन जो है इसको अप्रूवल दिया गया था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। तो यूएई ऐसा पहला देश बन गया है जिसने 3 साल से 17 साल के जो बच्चे हैं इनको क्या किया जाएगा, इनको वैक्सीनेट किया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यूएई जो है ये करेगा 3 से 17 वर्ष के बच्चों को और चाइना की सीनोफार्म जो वैक्सीन है ये इसमें यूज ली जाएगी। चलिए यहाँ पे आप लोग देखिए, the health ministry said on Sunday that about 80% of the UAE population of about 9 million people have been given the first dose of the vaccine. तो यहाँ पर 80% जो लोग हैं उनको पहली डोज जो है वो लग चुकी है। इसके साथ में ही 74.57% people has received both the dose of vaccine. लगभग 70% जो हैं उनको क्या मिल चुकी है, बहुत, यानी कि दोनों डोज जो है वो मिल चुके हैं। यहाँ पर आप लोग डेटा के अंदर कंफ्यूजन मत रहना, क्योंकि फर्स्ट डोज और सेकंड डोज इसके अंदर दोनों कॉमन पार्ट जो है वो भी इंक्लूड कर दिए गए हैं। हाल ही में किस देश में आपातकाल को 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है? तो रिसेंटली आपको पता होगा कि म्यांमार के अंदर कू लगा था और वो कू जो था वो 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। यहां पर कू क्यों लगा, मतलब सैनिक शासन क्यों लगा? देखिए 1 नवंबर के अंदर यहां पर इलेक्शन हुए थे, नवंबर 2020 के अंदर यहां पे इलेक्शन कंडक्ट करवाए गए थे और उनका जो रिजल्ट अनाउंस किया गया था वो 21 नवंबर को अनाउंस किया गया था। उसमें ये डिसाइड रहता है म्यांमार के इलेक्शंस के अंदर कि 25% सीट जो है वो मिलिट्री के लिए हमेशा रिजर्व रहती हैं, लेकिन इस बार इलेक्शन के अंदर वहां की मिलिट्री की 25% सीटों से काफी कम सीटें आई, इसके बिलो आई, और इसीलिए मिलिट्री ने ये कहा कि जो भी इलेक्शन हुआ है उसको 1 फरवरी 2021 तक उसकी जांच करा ली जानी चाहिए और अगर जांच नहीं हुई तो यहां पर सैनिक शासन आ जाएगा। और इसी के चलते 1 फरवरी 2021 को म्यांमार के अंदर कू अर्थात सैनिक शासन जो था वो लगा दिया गया था।
आई होप आप लोग समझ चुके होंगे। लेकिन यहाँ पर आंग सान सूकी जो कि इनको पीस नोबेल प्राइज मिल चुका है, यहाँ पर इनकी बड़ी भूमिका थी और इन्होंने म्यांमार के लिए कोई काम नहीं किया और इसके चलते हुए इनको जेल जो थी, जेल वो भी इनको जाना पड़ा था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि फरवरी 2021 के अंदर ये कू जो था वो लगाया गया था। शुरुआत में, शुरुआत में छह महीने के लिए था, लेकिन अब जो है इसको बढ़ाकर कब तक कर दिया गया है, दो साल के लिए कर दिया गया है, अगस्त 2023 तक इसको कर दिया गया है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि ब्रिटिश रूल जो था वो 1948 के अंदर यहाँ तक यहाँ पे था और उसके बाद में यहाँ पर इनके यानी कि म्यांमार देश का ही यहाँ पर शासन हो गया। म्यांमार की जो कैपिटल है वो क्या है, नेपीटाउ जो है वो यहाँ की कैपिटल है। चलिए, हाल ही में भारत सरकार ने कितने नए सामरिक तेल भंडारों को मंजूरी दी है? तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे ये समझिए कि ये ऑयल रिजर्व जो है इनकी जरूरत क्यों पड़ी है। देखिए, पेंडेमिक की कंडीशन के अंदर आप लोग को पता होगा कि जितना भी ऑयल है यानी कि क्रूड ऑयल जो है इसके दाम काफी गिर गए थे। तो लगभग 35 डॉलर प्रति बैरल जो है वो वहां तक जो थे वो दाम पहुंच गए थे। अब जैसे ही यहां पर प्राइस गिरे थे तो प्राइस गिरने के बाद भी भारत जो था वो उस क्रूड ऑयल को परचेज नहीं कर पा रहा था। इसके पीछे कारण ये है कि भारत के पास में स्टोरेज कैपेसिटी ही नहीं थी कि वो उस ऑयल को परचेज करके उसको क्या कर सके, स्टोर कर सके। इसीलिए अब जो है वो दो नए वेयर हाउस जो है वो निर्मित किए गए हैं। जानते हैं हम लोग इनके बारे में। यहां पर आप लोग देखिए कि सबसे पहला जो है वो है चांदी खोल के अंदर 4 एमएमटी मतलब मिलियन मैट्रिक टन का यहां पर एक है, और दूसरा है पादुर के अंदर 2.5 मिलियन मैट्रिक टन। तो यहां पर दो जो हैं वो स्थापित किए गए हैं ऑयल रिजर्व, क्योंकि हम लोगों को पेंडेमिक की कंडीशन में ऑयल रिजर्व, क्योंकि जब भी इंटरनेशनल मार्केट में बैरल्स के दाम गिरते हैं, देखिए एक बैरल के अंदर लगभग वन, वन फिफ्टी नाइन जो लीटर होता है, 159.4 लीटर जो है वो ऑयल होता है। और क्रूड ऑयल के अंदर कई सारे ऑयल जो है उनको भी इंक्लूड किया जाता है, जिसमें पेट्रोल, डीजल वगैरह सब कुछ इंक्लूड होता है। तो जब भी इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के दाम गिरते हैं तो उस समय भारत को जरूरत रहती है कि मैक्सिमम क्रूड ऑयल जो है उसको परचेज कर लिया जाए और फिर उसको रिफाइन किया जाए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तीन हमारे पास में स्टोरेज फैसिलिटी है। एक तो है विशाखापट्टनम में 1.33 एमएमटी की, फिर है मंगलुरु के अंदर, और तीसरी कहां पर है, पादुर के अंदर। तो आप लोग याद रखना कि भारत के पास में तीन जो है वो स्टोरेज फैसिलिटी है। चलिए 3 अगस्त के हम लोग एमसीक्यू को रिवाइज कर लेते हैं। बुजुर्गों को कोविड का बूस्टर डोज देने वाला दुनिया का पहला देश जो है वो इजराइल बना है। टी ट्वेंटी में गोल्डन डक जो है वो किसको दिया गया है, शिखर धवन को दिया गया है। राष्ट्रीय गैलरी ने हाल ही में 14 जो है वो टुकड़े यानी कि कलाकृतियां भारत को लौटाएगा, तो वो कौन सा देश है? वो है ऑस्ट्रेलिया। क्षेत्रीय हवाई संपर्क योजना उड़ान के तहत 780 जो है वो एयरपोर्ट्स बनाए जाएंगे। हाल ही में एयरपोर्ट्स नहीं है, यहाँ पे जो हवाई मार्ग हैं उनको बनाने की बात कही गई है। ठीक है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने भूमिहीन किसानों को प्रतिवर्ष छह हजार रुपए देने का निर्णय किया है? तो वो है छत्तीसगढ़। देश का सबसे आधुनिक फॉरेंसिक इंस्टीट्यूट जो है वो लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। देश में प्रति 10 लाख व्यक्तियों के टीकाकरण में कौन सा राज्य प्रथम पर रहा है? तो वह है गुजरात। राष्ट्रीय लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2021 से किसे नवाजा गया है? तो साइरस पूनावाला। हाल ही में किस देश ने जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक को होस्ट किया है? तो वो है इटली। भारतीय बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता है? तो वो है ब्रॉन्ज। भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख जो हैं वो एस एन गोरमेट बने हैं। इसके साथ में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांव के बच्चों को प्ले स्कूल की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए कार्यक्रम जो है वो है विद्या प्रवेश प्रोग्राम। अमेरिका का पहला मुस्लिम मुसलमान धार्मिक स्वतंत्रता राजदूत जो है वो रशद हुसैन को अपॉइंट किया गया है। कृषि कर्ण जो परियोजना है वो किस राज्य सरकार की है? तो वो किसकी है? वो है केरल सरकार की। 2022 में डिफेंस एक्सपो जो है वो कहां आयोजित किया जाएगा? तो गांधीनगर गुजरात के अंदर आयोजित किया जाएगा। ये कल का हमारा Study Glows क्वेश्चन था कि एशिया का सबसे लंबा और दुनिया का पांचवा लंबा हाई स्पीड ट्रैक जो है इसका उद्घाटन कहां किया गया है? तो इंदौर के अंदर इसका उद्घाटन किया गया है, जिसका नाम क्या है? नेट्रैक्स जो है ये इसका नाम है। राजनाथ सिंह के द्वारा इसका उद्घाटन भी किया गया था। आज का Study Glows क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये है कि किस राज्य सरकार के द्वारा भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों की तर्ज पर रत्न पुरस्कार की घोषणा की गई है। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज है वो मुझे पूछ सकते हैं। लेक्चर की pdf विथ आंसर्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दी जाती है। इसके साथ में जो भी क्वेश्चन हम लोग करते हैं उसका क्विज अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो वहां पर जाकर इसको आप लोगों को जरूर अटेम्प्ट करना है। Study Glows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आ रहा, आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोगों को यदि कोई स्पेशल लेक्चर चाहिए तो फिर मुझे आप लोग कमेंट कर सकते हैं। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन Current affairs के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।